This is CA Yashoda Sharma from My Future Academy. Start करेंगे accounting for partnership. Chapter number two है, chapter number one is your NPO, chapter number two accounting for partnership. इसके अंदर जो हम टॉपिक्स कवर करेंगे वो ये टॉपिक्स रहेंगे: introduction, interest on loan, profit and loss appropriation, capital, salary, commission, interest on partners drawing, interest on capital, adjustment, guarantee of profit. ये जो सारी चीज़ें हैं वो सारी की सारी पार्टनर से रिलेटेड है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पार्टनर को एज अ इनकम के तौर पर दी जाती है, कुछ चीज़ें ऐसी है जो पार्टनर्स से ली जाती है, राइट। और किस तरीके से हम पार्टनर्स को प्रॉफिट देंगे, किस तरीके से हम जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है वो सब देंगे, वो सब हम यहाँ पर पढ़ेंगे। इलेवेंथ स्टैंडर्ड में हमने कैपिटल अकाउंट पढ़ा है, ओनली कैपिटल अकाउंट। यहाँ पर हम कैपिटल अकाउंट पार्टनर्स का पढ़ेंगे और थोड़ा सा उसको डिटेल्ड में पढ़ेंगे, किस तरीके से क्या डेबिट होगा, क्या क्रेडिट होगा। Coming to first is partnership. Partnership क्या होती है? It is a relationship between two person agreed to share profit and loss carried on by all और any one for all. Partnership एक तरीके का रिलेशनशिप है, किसके बीच में? दो या दो से ज़्यादा पर्सन के बीच में। Partnership एक जन में नहीं हो सकती। Partnership होने के लिए दो जन का, दो या दो से ज़्यादा पर्सन्स का होना ज़रूरी है। तो it is a relationship between two और more person agreed to share profit. जो अग्री करते हैं उस फर्म का प्रॉफिट या लॉस को शेयर करना, कैरिड ऑन बाय ऑल और एनी वन ऑफ देम। यानी सपोज पार्टनर है, या फिर तो पांचों के पांचों पार्टनर वहां पर काम करें, या फिर पांचों में से कोई दो या तीन काम करें पांचों पार्टनर के लिए। ऐसा हो सकता है ना कि सपोज आप पांच पार्टनर हो, दो पार्टनर बोलते हैं भाई हम काम नहीं करेंगे लेकिन हम इस फर्म के अंदर कैपिटल ला के देंगे। कैपिटल क्या होता है? कैपिटल वो पैसा होता है जो कि कोई भी फर्म को स्टार्ट करने के लिए ज़रूरी होता है। तो पांच पार्टनर में से दो पार्टनर ने बोला कि हम काम नहीं करेंगे लेकिन पूरा जितना भी इस फर्म को चलाने के लिए कैपिटल चाहिए वो हम ला के देंगे। बाकी तीन पार्टनर ने बोला ठीक है हमारे पास पैसा नहीं है तो हम कैपिटल नहीं लेकर आएंगे, पर पूरा जो मैनेजमेंट करना है, पूरा जो काम करना है वो हम करेंगे, राइट। सो ऐसा पॉसिबल है कि या तो पांचों पार्टनर काम करें या पांचों में से कुछ पार्टनर्स काम करें बाकी पार्टनर्स के लिए, राइट। कुछ फीचर्स है Partnership के। फर्स्ट, टू और मोर पर्सन, ये हमने देखा कि Partnership में दो या दो से ज़्यादा पर्सन होना ज़रूरी है। Partnership में एग्रीमेंट होना ज़रूरी है कि किस तरीके से प्रॉफिट शेयर किया जाएगा, किस तरीके से इंटरेस्ट मिलेगा, कितने रेट पे ड्राइंग मिलेगी, वो अग्रीमेंट होना ज़रूरी है। वो अग्रीमेंट ओरल भी हो सकता है या रिटर्न भी हो सकता है। लॉफुल बिजनेस, आपका जो बिजनेस है, जिस चीज़ के लिए आपने Partnership फर्म खोली है, वो लॉफुल होना चाहिए, इलीगल बिजनेस नहीं होना चाहिए। जैसे अगर हम गुजरात की बात करें, गुजरात में अल्कोहल, अ, बैंड है, तो आप Partnership में अल्कोहल का बिजनेस नहीं कर सकते। And share profit and loss, Partnership है, आपने कोई बिजनेस चालू किया है तो डेफिनेटली आपने वो किस चीज़ के लिए किया होगा, टू अर्न द प्रॉफिट। तो उस Partnership में आपको प्रॉफिट और लॉस शेयर करना है, राइट। सो ये कुछ फीचर्स है ऑफ Partnership. थोड़ा हम डिटेल में पढ़ेंगे ऑन द एग्रीमेंट पॉइंट। जैसा कि मैंने कहा कि एग्रीमेंट ओरल भी हो सकता है, रिटर्न भी हो सकता है। अगर रिटर्न एग्रीमेंट होता है तो उसको कहा जाता है Partnership डीड। ओरल एग्रीमेंट होता है तो उसको कहते हैं ओरल एग्रीमेंट। ओरल एग्रीमेंट में कैसा होता है कि सपोज आप दो फ्रेंड्स हो, दोनों फ्रेंड्स ने कोई, अ, रेस्टोरेंट स्टार्ट किया और ओरली डिसाइड कर लिया कि भाई जो भी प्रॉफिट होगा हम इक्वली शेयर करेंगे। अगर कोई भी इसके अंदर कैपिटल लेकर आता है तो उसको 6% कैपिटल मिल जाएगा, अगर ड्राइंग करता है तो 8% ड्राइंग, अ, इंटरेस्ट लगेगा। तो इस तरीके से ओरली सारे टर्म्स डिसाइड कर लिए, राइट। रिटर्न में क्या होता है कि आप टर्म्स डिसाइड करते हो लेकिन आप वो सारे टर्म्स को लिखना ज़्यादा प्रेफर करते हो, राइट। डिफरेंस क्या होगा ओरल और रिटर्न में? भाई कभी भी डिस्प्यूट सपोज होता है, दो पार्टनर्स हैं, भाई यहाँ पर बहन भाई में ही डिस-, डिस्प्यूट्स हो जाते हैं, राइट। कोई भी चीज़ पे, अ, लड़ाई होती है, तो अगर आप पार्टनर हो तो ये तो श्योर है कि डिस्प्यूट्स होंगे। अगर आपने ओरल एग्रीमेंट किया है तो आपको कुछ चीज़ें नहीं दी जाएगी, लेकिन अगर आपने रिटर्न एग्रीमेंट किया है तो आपने जो भी रिटर्न फॉर्म में लिखा है आपको वो सारी चीज़ें दी जाएगी। Partnership डीड में क्या-क्या लिखा गया होता है? About interest on capital, interest on drawing, profit sharing ratio, interest on loan, nature of business etcetera etcetera में वो सारी चीज़ें आ जाती है जो भी एक Partnership से रिलेटेड होती है, राइट। ओरल में क्या हम ये सारी चीज़ें डिस्कस कर सकते हैं? यस, ओरल में भी हम सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं लेकिन ओरली, राइट। अब यहाँ पर डिफरेंस कहाँ पर आएगा? जब कोई डिस्प्यूट हुआ तो। सपोज अगर दो पार्टनर्स के बीच में डिस्प्यूट होता है, राइट, या डिस्प्यूट नहीं भी होता, तो उस सिचुएशन में इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की अगर हम बात करें तो पार्टनर को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं दिया जाएगा। अगर ओरल एग्रीमेंट है, ओरली हमने डिसाइड किया कि पार्टनर को 6%, सपोज हमने डिसाइड कर लिया ओरली कि सारे पार्टनर को 6% interest on loan, interest on capital दिया जाएगा, लेकिन अगर डिस्प्यूट होता है तो जज क्या बोलेगा, तो वो कोर्ट क्या बोलेगा, नहीं, क्योंकि आपका ओरल एग्रीमेंट था, इसीलिए हम ये मानते हैं कि आपका कोई एग्रीमेंट ही नहीं था, आपने कोई चीज़ डिसाइड ही नहीं किया।
तो अगर आपका ओरल एग्रीमेंट है तो आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं दिया जाएगा, लेकिन रिटर्न एग्रीमेंट है तो जितना हमने Partnership डीड में लिखा था उतना आपको एग्रीमेंट दिया जाएगा। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं दिया जाएगा। Interest on drawing in case of return agreement, yes, जितना हमने डिसाइड किया उतना। सैलरी, कमीशन और भी डिफरेंट टाइप की जितनी भी इनकम होती है तो अगेन ओरल एग्रीमेंट में नहीं दिया जाएगा, रिटर्न एग्रीमेंट में दिया जाएगा। दो चीज़ के बारे में हम स्पेसिफिक पढ़ेंगे, interest on loan, profit sharing ratio. अगर ओरल एग्रीमेंट है तो हम ये अज्यूम करते हैं कि हमेशा जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो होगा वो इक्वल ही होगा। सपोज आपने ओरली डिसाइड किया कि तुम्हारा प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो तीन पार्टनर्स के बीच का है three is to two is to one, लेकिन अगर डिस्प्यूट हुआ, आप कोर्ट के पास जाते हो तो वो क्या बोलेगा, नहीं भाई हमने नोटिफिकेशन दे रखा है, हमने बोल रखा है हमारे लॉ के अंदर कि अगर आपका ओरल एग्रीमेंट है तो हम ये मान लेंगे कि आपका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या होगा, one is to one is to one. लेकिन वही रिटर्न एग्रीमेंट में एज अग्रीड, रिटर्न एग्रीमेंट है और पार्टनर्स ने डिसाइड किया है three is to two is to one, तो यहाँ पर आ, क्या लिया जाएगा, profit sharing ratio three is to two is to one. Interest on loan की बात करें तो इंटरेस्ट ऑन लोन सिक्स परसेंट दिया जाएगा। अगर आपने डिसाइड किया है ट्वेल्व परसेंट, ओरल एग्रीमेंट में आपने डिसाइड किया है ट्वेल्व परसेंट, लेकिन फिर भी अगर आपका डिस्प्यूट हुआ तो कोर्ट क्या बोलेगी, नहीं, हमने आपको बता रखा है कि अगर आपका ओरल एग्रीमेंट होगा तो हम ये मान लेंगे कि आपका इंटरेस्ट ऑन लोन है सिक्स परसेंट, लेकिन in case of return agreement क्या होगा, अगर आपने ट्वेल्व परसेंट डिसाइड किया है तो आपका इंटरेस्ट ऑन लोन ट्वेल्व परसेंट ही माना जाएगा, राइट। सो अगर हम देखा जाए, अगर हम देखें तो ओरल और रिटर्न में से बेटर कौन सा है, डेफिनेटली रिटर्न एग्रीमेंट। लेकिन बस बात यह है थोड़ी मेहनत लगती है रिटर्न एग्रीमेंट बनाने में, थोड़ा टाइम कंज्यूम होता है, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म में देखा जाए तो रिटर्न एग्रीमेंट कोई भी Partnership डीड, कोई भी Partnership फर्म के लिए रिटर्न एग्रीमेंट बहुत ही सही होता है, राइट। यहाँ पर एक क्वेश्चन अराइज हो सकता है कि क्यों इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के लिए हमें मना किया गया और क्यों इंटरेस्ट ऑन लोन के लिए छः परसेंट दिया। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के लिए भी भाई छः परसेंट दे सकते थे, लेकिन क्यों इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को कुछ भी नहीं दिया? क्योंकि कैपिटल वो अमाउंट होती है जो सारे पार्टनर्स फर्म में लेकर आते हैं, ठीक है। सपोज तीन पार्टनर है, तीनों पार्टनर एक एक लाख फर्म में लेकर आ गए, राइट। अब सपोज कुछ ऐसा टाइम है जहां पर फर्म को पैसे की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, एक लाख रुपए और चाहिए फर्म के अंदर, लेकिन तीनों पार्टनर के पास पैसे नहीं है।
ऐसी सिचुएशन में एक पार्टनर आता है ए, सपोज तीन पार्टनर है ए बी सी, तीनों पार्टनर के पास अभी पैसे नहीं है लेकिन फर्म को एक लाख रुपए की ज़रूरत है। ऐसी सिचुएशन में ए आता है और वो बोलता है ठीक है कोई बात नहीं, मैं कहीं से अरेंज करके इस फर्म को लोन दे दूंगा, राइट। अब क्योंकि ये जो लोन का पैसा है वो एडिशनल पैसा पार्टनर लेकर आता है इस क्राइसिस की सिचुएशन में, इसीलिए गवर्नमेंट ने बोला कि अगर कोई पार्टनर एज अ लोन कुछ पैसे देता है फर्म को तो हम उसको सिक्स परसेंट इंटरेस्ट ज़रूर देंगे। इसी रीज़न की वजह से इंटरेस्ट ऑन लोन पे छः परसेंट रखा गया है और कैपिटल पे कुछ भी परसेंट नहीं रखा गया, राइट। ओके, अब यहाँ पर ये जो पेमेंट मेथड्स है ये सारी चीज़ें क्या हो गई, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पार्टनर की इनकम हुई, जो वो कैपिटल देते हैं फर्म को उस पर वो कुछ इंटरेस्ट लेते हैं। इंटरेस्ट ऑन लोन भी पार्टनर की इनकम है, सैलरी भी पार्टनर की इनकम है, कमीशन भी पार्टनर की इनकम है, राइट। और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग पार्टनर का एक्सपेंस हुआ। अब ये जो फर्म है वो बोल सकती है या फिर पार्टनर्स बोल सकते हैं कि हमें हमारी इनकम या तो as a charge against profit हो सकती है या as a appropriation of profit हो सकती है। एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट को हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे, लेकिन एक बेसिक सी चीज़, जब भी कोई एक्सपेंस या इनकम, जैसे अगर ये पार्टनर के लिए इंटरेस्ट ऑन कैपिटल क्या है, इनकम, पार्टनर के लिए अगर इनकम है तो फर्म के लिए क्या होगी, एक्सपेंस, क्योंकि फर्म इस इनकम को देगा। फर्म के लिए ये जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है वो हुआ एक्सपेंस। हम फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से सारी चीज़ देखेंगे। अब कोई भी एक पेमेंट या तो चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट हो सकता है या फिर एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट हो सकता है। अगर कोई भी एक्सपेंस चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट होता है तो वो कहाँ डेबिट होगा, इन द पीएनएल अकाउंट। अगर कोई एक expense appropriation of profit, appropriation of profit होता है तो वो कहाँ डेबिट होगा, पीएनएल एप्रोप्रिएशन अकाउंट। कोई भी चीज़ अगर पीएनएल अकाउंट में डेबिट होती है, ये सेंटेंस बहुत ही ध्यान से सुनना, अगर कोई भी चीज़ पीएनएल अकाउंट में डेबिट होती है इसका मतलब ये होता है कि वो पेमेंट करना कंपलसरी है, फर्म प्रॉफिट करे या लॉस करे वो पेमेंट करना कंपलसरी है। लेकिन अगर कोई भी एक्सपेंस पीएनएल एप्रोप्रिएशन में डेबिट होता है तो वो पेमेंट तभी फर्म देगी जब फर्म के पास कुछ प्रॉफिट होगा। अगर फर्म के पास प्रॉफिट नहीं होता तो फर्म मना कर सकती है कि मैं, इनफैक्ट फर्म मना करेगी कि मैं ये एक्सपेंस बेयर नहीं करूंगा। एग्जाम्पल लेते हैं इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का।
अगर फर्म सामने से बोलती है कि भाई interest on capital charge against profit है, तो वो कहाँ पे जाएगा? पीएनएल अकाउंट में, और वो देना कंपलसरी होगा। और अगर फर्म बोलती है it is a appropriation of profit, तो वो जाएगा पीएनएल एप्रोप्रिएशन में, और वो फर्म तभी पे करेगी, वो तभी पीएनएल एप्रोप्रिएशन में जाएगा तब फर्म के पास प्रॉफिट होगा। अगर फर्म के पास कोई भी प्रॉफिट नहीं है तो वो अमाउंट पीएनएल एप्रोप्रिएशन में नहीं जाएगा। फर्म बोल देगी इस साल हम आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं पे कर सकते क्योंकि हमारे पास पैसा नहीं है। तो ऐसा जो एक एक्सपेंस है वो एक्सपेंस है इंटरेस्ट ऑन लोन। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इंटरेस्ट ऑन लोन इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि सामने से गवर्नमेंट ने हमें सिक्स परसेंट दिया, तो इंटरेस्ट ऑन लोन को गवर्नमेंट ने सामने से ही बता दिया कि इंटरेस्ट ऑन लोन को हम हमेशा के लिए चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट ही मानेंगे, फर्म के पास पैसा हो या ना हो, इंटरेस्ट ऑन लोन तो पार्टनर को देना ही पड़ेगा। इसीलिए इंटरेस्ट ऑन लोन कहाँ पे जाएगा? पीएनएल अकाउंट में। इंटरेस्ट ऑन लोन कहाँ जाएगा? पीएनएल अकाउंट में। और बाकी जितने भी एक्सपेंसेस होंगे, interest on capital, salary, commission, जो भी एक्सपेंसेस होंगे वो सारे कहाँ पे जाएंगे? पीएनएल एप्रोप्रिएशन में, अनटिल एंड अनलेस स्पेसिफाइड। अगर क्वेश्चन में स्पेसिफाई किया है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को पीएनएल चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट, तभी वो पीएनएल में जाएगा, वरना सारे के सारे एक्सपेंसेस जाएंगे पीएनएल एप्रो में एक्सेप्ट लोन, राइट। एक और ऐसा एक्सपेंस है जो कि पीएनएल अकाउंट में जाता है, दैट इज रेंट। रेंट पे और पीएनएल इंटरेस्ट ऑन लोन पे हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी के लिए हम ये याद रखेंगे पीएनएल अकाउंट में दो एक्सपेंसेस जाते हैं, एक interest on loan and the second is rent. कुछ भी हो, हमें स्पेसिफाई किया हो या ना किया हो, interest on loan of a partner and rent of a partner will come always under PNL account. So यहाँ पर ये हमारा ख़त्म होता है। इससे रिलेटेड जो फर्स्ट टॉपिक आपका जो टी एस ग्रेवाल में है उसके आप सारे क्वेश्चंस करोगे। नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे इंटरेस्ट ऑन लोन, साथ ही में पीएनएल एप्रोप्रिएशन अकाउंट। कल की वीडियो में हम इंटरेस्ट ऑन लोन और पीएनएल एप्रो अकाउंट को कवर अप करेंगे।